ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शांति। अगला श्लोक है अध्याय तीन का, गीता अध्याय तीन, छठवां श्लोक सिक्स्थ। कर्मेन कर्मेन्द्रियाणि संयम्य या आस्ते मनसा स्मरन् इंद्रियार्थ विमूढ़ात्मा मिथ्याचारः स उच्यते। भगवान कह रहे हैं, इसलिए जो मूढ़ बुद्धि मनुष्य समस्त इंद्रियों को हठपूर्वक ऊपर से रोक कर मन से उन इंद्रियों के विषयों का चिंतन करता है, वह मिथ्याचारी अर्थात दंभी कहा जाता है। भगवान कहते हैं वो मिथ्याचारा स उच्यते विमूढ़ात्मा। कौन है वो विमूढ़ात्मा और किसे कह रहे हैं भगवान मिथ्याचारी? भगवान कृष्ण कह रहे हैं जो बाहर से ऊपर से अपनी ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रियों को रोक लेता और अंदर मन से विषयों का चिंतन करता। अब मन में अंदर विषय का चिंतन, वासना, कामना, आसक्ति, लेकिन ऊपर मात्र दिखावे के दिखावे के लिए ऊपर से उसने अपनी इंद्रियाओं को रोक रखा है। तो भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति मिथ्याचारी है, क्योंकि ये त्याग नहीं है, ये त्याग का आडंबर है, त्याग का ढोंग है, मिथ्या आचरण है, ये दंभ है, ये पाखंड है।
क्योंकि इंद्रियाँ अपने में कुछ नहीं करती हैं। इंद्रियाँ तो मात्र झरोके हैं, द्वार हैं विषयों तक। जाता है मन, करता है मन, निर्णय मन का होता है, वासना मन में होती है, आसक्ति मन में होती है, लेकिन इंद्रियाँ तो मात्र माध्यम बनी। अंदर रूप की वासना थी तो आँख ने रूप देखा, अंदर मन में वासना सुनने की थी संगीत की तो कान ने शब्द सुना, जीव ने स्वाद लिया। तो वो वासनाएँ हमारे अंदर मन में हैं, लेकिन इंद्रियाओं के द्वारा वो बाहर प्रकट हुई। और अगर बाहर से इंद्रियाओं को तो रोक लो और अंदर से विषयों का चिंतन चलती रहे, वासनाओं की आग जलती रहे, तो भगवान क्या कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति का जो मिथ्या आचरण है, आडंबर है, वो उसके लिए ही हानिकारक है। वो उसका दमन, ऊपर से दमन है। मैंने एक दिन कहा था कि जैसे आपने बर्तन पे में पानी भर के रख दिया बर्तन आग पर, और ऊपर से टाइट ढक्कन रख दिया। अब टाइट ढक्कन बहुत टाइट है कि अंदर की भाप बाहर न निकल सके, और चूल्हे पर रखा हुआ है, नीचे से आग जल रही है, तो क्या होगा कि अंदर से जब नीचे से आग जल रही है, पानी गर्म होगा, भाप बनेगी, और वो भाप बाहर नहीं निकल पाएगी तो बर्तन फट जाएगा, बर्तन ही टूट जाएगा। ऐसे ही जो बाहर से तो इंद्रियों का दमन कर रहे हैं और अंदर से विषयों की वासना की आग जला रहे हैं। जो अंदर से वासना की विषयों की आग जल रही है और बाहर से इंद्रियों के दमन का ढक्कन लगा रखा है, तो ऐसा व्यक्ति उसे भगवान कृष्ण कहते हैं वो मिथ्याचारी है, और मनोवैज्ञानिक उसे कहते हैं वो सिजोफ्रेनिक है। उस ऐसे व्यक्ति तमाम तरह के मनोरोगग्रस्त, मन, मन के रोगों से ग्रस्त हो जाते हैं, क्योंकि इंद्रियों का बाहर से तो दमन और अंदर से विषयों का चिंतन, ये संयम नहीं है। क्यों इंद्रियाँ अपने में कुछ नहीं करती हैं, वो तो ऐसे ही आप समझो कि एक्सीलेटर तो आप दबा रहे हो, तेजी से गाड़ी चले और एकदम ब्रेक लगा दो तो क्या होगा, गाड़ी पलट जाएगी।
ब्रेक लगाने से पहले एक्सीलेटर से पैर हटा लो। जो कुशल ड्राइवर है वो क्या करते हैं, एक्सीलेटर दबाना बंद कर देते हैं, एक्सीलेटर से पैर हटा लेते हैं और वही पैर ब्रेक पे ले आते हैं, एक्सीलेटर पे से हटा के। अब एक्सीलेटर भी दबाओ और ब्रेक भी लगाओ, परिणाम क्या होगा कि गाड़ी पलट जाएगी। एक्सीलेटर उसे गति देता और ब्रेक उसे रोकता है। ऐसे ही हमने मन से विषयों का चिंतन किया, वासनाएँ जगाई, तो वो गति मिली, हमारी इंद्रियाओं को गति मिली कि इंद्रियाँ संसार के वस्तुओं, व्यक्तियों, भोगों की तरफ दौड़े। लेकिन ऊपर से हमने त्याग का त्याग का, वैराग का झूठा आवरण ओढ़ रखा है। अब जो त्याग का, वैराग का झूठा आवरण, झूठा मुखौटा ओढ़ रखा है, वो हमें इंद्रियों को विषयों के संयोग से रोक रहा है। ऐसे लोगों को देखो प्राय क्रोधी हो जाते, क्रोध उनमें बहुत आएगा, क्योंकि अंदर से दमन है, ऊपर से दमन है, अंदर से विषयों की वासनाओं, वासना है, भोग की इच्छा है, तो परिणाम क्या होता है? ऐसे लोगों को देखो विक्षिप्त हो जाते हैं, क्रोधी हो जाते हैं। भगवान उसे कहते हैं मिथ्याचारण। और ऐसे व्यक्ति का साधना नहीं होगी, सिजोफ्रेनिक हो जाते हैं, उनका अंदर का व्यक्तित्व खंड खंड हो जाता, टूट जाता, टुकड़े टुकड़े। अब होना क्या चाहिए? एक इनर हारमोनी होना चाहिए, इनर ट्यूनिंग होना चाहिए, या इनर अलाइनमेंट। मनोवैज्ञानिक फ्रायड हुआ, फ्रायड ने इसी को कहा, इस तरीके लोग न्यूरोटिक हो जाते हैं। और ख़ास तौर से शायद फ्रायड तो यूरोप में था, तो उसने देखा यूरोप में कि यूरोप में ईसाइयों का एक ऐसा समुदाय भी था जिनको लगा कि हमारी इंद्रियाँ हमें विषयों की तरफ लेके जा रही हैं, तो अंदर से वो बीज नहीं देखा, अंदर से की वासना नहीं देखी, इंद्रियों को देखा बहुत ऊपर ऊपर से। परिणाम क्या होता, उन्हें लगा इंद्रियाँ का दोष है तो इंद्रियों को सताओ। आंख ने रूप देखा, वासना जगी तो आंख फोड़ लो। अब आंख फोड़ने से कोई वासना मुक्त होता?
ईसाइयों के एक बड़ा समुदाय ऐसे हुए जिसमें सैकड़ों हज़ारों लोग थे जिन्होंने कहा वासना जगती है तो जनेन्द्रिय काट दो। अब सोचो ऐसे लोगों को क्या कहोगे? न्यूरोटिक, उन्हें फ्रायड कहते थे न्यूरोटिक हैं तो पागल है, ये विक्षिप्त है। अगर कोई जनेन्द्रिय काटने से ब्रह्मचर्य को उपलब्ध हो जाए, ये मूर्खता, इससे ज़्यादा विक्षिप्तता, इससे ज़्यादा पागलपन, इससे ज़्यादा आडंबर, मिथ्या आचरण, भगवान कहते और क्या होता। शायद फ्रायड ने पढ़ा होती गीता तो शायद ये निर्णय ना करते कि धर्म के नाम से लोग क्या-क्या उपद्रव कर रहे हैं, धर्म के नाम से किस किस तरीके से मिथ्या आचरण हो रहा है। तमाम लोगों को लोक लाज से दिखावे के तौर पर बाहर से आदमी ये सब आडंबर करता है। धर्म का लिबास, साधना का मुखौटा, त्याग तपस्या वैराग्य का चोला पहन लिया, लेकिन अंदर से तो वासनाओं में कोई कमी नहीं आई। तो भगवान कृष्ण कहते हैं ऐसा व्यक्ति अंदर से नहीं, बाहर से नहीं, अंदर से शांत करो, वो आग अंदर की शांत करो। अंदर से आग शांत हो, अंदर से कोई आसक्ति ना हो, अंदर से कोई वासना ना हो, और फिर हमारी इंद्रियाँ अगर विषयों के संपर्क में भी आती हैं तब भी भगवान कहते हैं वो बंधन नहीं है, वो बंधन नहीं बनेगा, वो कारागार नहीं बनेगी, वो जंजीरें नहीं बनेंगी। इसलिए भगवान कहते हैं कर्म नहीं रोको, इंद्रियों को उनके विषय से जाने से मत रोको, कर्म नहीं रोको। लोग कर्म के पीछे जो वासना थी, जो फलाकांक्षा थी, फल की आकांक्षा, वासना, महत्व तो उसका था, बंधन वो था, वासना बंधन थी, कर्म बंधन नहीं था। और ऐसे लोग अगर शरीर से कर्म नहीं भी करते हैं तो भी देखो मन के कितने ताने वाने बुन रहे, मन से कितने बड़े बड़े हवाई किले बना रहे। तो सुना होगा कितनी बार कि कोई शेख चिल्ली जा रहा और शेख चिल्ली सिर पर दही का मटकी लेके जा रहा और दही का मटकी लेके मन में विचार करके दही बेचेंगे, फिर धीरे धीरे कुछ मुर्गियां खरीदेंगे, सस्ती आ जाएंगी तो पोल्ट्री फार्म हो जाएगा, और मुर्गियां ज़्यादा हो जाएंगी फिर डेयरी फार्म शुरू करेंगे, भैंसें लेंगे, गाय लेंगे, बड़ा डेयरी फार्म शुरू हो, हो जाएगा। और बड़ा डेयरी फार्म जब खुल जाएगा तो फिर शादी करेंगे, शादी करेंगे पत्नी आएगी, संतान पैदा होगी और पत्नी संतान को लेके मेरे बेटा या बेटी को लेके पत्नी जब मेरे पास आएगी और अपने बेटे को अपने बेटा या बेटी को अपने जब गोद में लेंगे, छाती से लगाएँगे तो कितना सुख मिलेगा। अब वो ऐसा सोचता जा रहा, मन में ये सारे संकल्प चल रहे, विचार चल रहे हैं और जब बेटे को गले से लगाएँगे, छाती से लगाएँगे, कितना सुख मिलेगा, तो अपना मटकी से हाथ हटा लेता, छाती पे ले आता, कितना सुख मिलेगा, छाती पे हाथ ले आते, सिर पर रखी हुई मटकी गिर जाती और सिर पर रखी हुई मटकी जब गिर जाती तो रोने लगा, रोने लगा। लोगों ने आके पूछा, शेख चिल्ली क्या हो गया, क्यों रो रहे हो? उसने कहा मेरा तो पूरा परिवार ही उजड़ गया, परिवार ही का नाश हो गया। लोगों ने कहा कौन सा परिवार उजड़ गया, किस परिवार का नाश हो गया, कौन खत्म हो गया? ये तो थोड़ा सा तुम्हारा दही दिख रहा है गिरा हुआ, ये दही ही तो गिरा है परिवार का। उसने कहा इसी दही पे तुम सारे स्वप्न बनाए थे, सारे स्वप्न बनाए थे कि इससे हम ये बैच करेंगे, पोल्ट्री फार्म खोलेंगे, डेयरी फार्म करेंगे, शादी करेंगे, संतान होगी। अब ये दही गिरा तो सारे स्वप्न टूट गए। ऐसे आदमी शरीर से ना भी करे तो मन से देखो कितने ताने वाने बुनता है, कितने बड़े बड़े स्वप्न संजो के रखता है, कितने हवाई किले बनाता है। तो भगवान कहते हैं ये बंधन शरीर का नहीं है, बंधन हमारे मन का है। मन बंधन है, हमारी वासनाएँ बंधन बनती है, हमारी कामना बंधन बनती है। और अगर अंदर मन में कोई वासना ना हो, कामना ना हो, तो व्यक्ति कर्म करे लेकिन कोई बंधन का कारण नहीं है। कर्म करते हुए भी अकर्ता हो जाता है। तो भगवान कहते ऐसा व्यक्ति, आप देखो नदियों के किनारे या किसी झील सरोवर, कोई झील हो, सरोवर हो, कोई पोखर हो, उसके किनारे देखो बगुला को, बगुला। अब बगुला एकदम ऐसे खड़ा हुआ है सरोवर के किनारे पानी में, जैसे कोई समाधिस्थ योगी हो, स्थित प्रज्ञ योगी हो। उसका शरीर कहीं हिलडुल नहीं रहा, एकदम पूरी तरह से समाधि में जैसे हो, शरीर बिल्कुल हिलडुल नहीं रहा, पत्थर की तरह मूर्तिवत है। अब उसको देख के कोई कहे कि देखो ये इसकी योग साधना है, लेकिन उस बगुले की योग साधना क्या परमात्मा के लिए नहीं है? ये इसका एकाग्रता, ये एकाग्रता, ये ध्यान, ये शरीर का अचल होना ये परमात्मा के लिए नहीं है, ये सिर्फ़ ऐसी एकाग्रता वो दिखा रहा है मछली के लिए कि मछली उसके पैर के नज़दीक कोई आए और वो पकड़ ले। एकाग्रता उसने भी साधी, शरीर उसका भी सधा, लेकिन शरीर की एकाग्रता हुई, शरीर सधा, लेकिन उसका मन किसमें है? विषयों में है। ऐसे ही बहुत बार लोगों को देखो, कुंभ मेला हो, कोई मेला हो, ऐसे लोगों को देखो, तमाम ऐसे सड़कों के किनारे तुम्हें लोग मिल जाएँगे, आँख बंद की भजन में बैठे। अब आँख बंद करके उन आँख बंद भी है, भजन भी है, लेकिन सामने वो ऐसे एक बर्तन भी रखे हैं जिसमें सिक्के पड़े हैं कि आते जाते लोग उसमें सिक्के डालेंगे और बीच बीच में आँख उठा के देख भी लेते कितने पड़े कितने आ गए। अब ये इसलिए लोग उनको कहते हैं ये भगत नहीं है, बगुला भगत है। इसलिए लोग उनको कहते हैं भगत नहीं है, बगुला भगत है। ये भगवान के भक्त नहीं है, ये दौलत के भगत है, ये संसार की वस्तुओं के भोगों के भगत हैं। तो मन में विषयों का चिंतन हो, वासनाएँ हों और ऊपर से इंद्रियों को रोक लो, तो भगवान कहते हैं मिथ्या आचरण है। ऐसा व्यक्ति मूढ़ है, विमूढ़ आत्मा, वो मूर्छा में कर रहा है, ना समझी से कर रहा, ज्ञान से कर रहा। अब भगवान सीधा तो अर्जुन को नहीं कह सकते थे। पहले तो भगवान ने पिछले श्लोक में थे अर्जुन को भगवान ने कहा महानग, अनहक कहा कि अर्जुन तू निष्पाप है। शायद अर्जुन को हौसला देने के लिए, सांत्वना देने के लिए कि अर्जुन जो डर रहा था कि मैं पाप में लिप्त ना हो जाए, तो भगवान कहते नहीं तू तो निष्पाप है। और आत्मा सदा ही निष्पाप है। शरीर कर्म में रत होता है, आत्मा तो असंग है, निर्विकार है, निर्लेप है। यहाँ पे भगवान उसे कह रहे विमूढ़ आत्मा। सीधा अर्जुन को नहीं कहा विमूढ़ आत्मा कि अर्जुन को बुरा भी लग सकता कि मुझे मूढ़ कह रहे, लेकिन भगवान कह रहे ऐसे लोग, ऐसे लोग जो ऊपर से इंद्रियों का रोक लेते हैं, विषयों के संपर्क से कर्म का त्याग कर देते हैं, लेकिन अंदर से विषयों का रस है, भोग है, वासना है, चिंतन है, तो ऊपर से रोकना वो मिथ्या आचरण है, दम्भ हो गया, पाखंड हो गया।
ऐसा व्यक्ति के भी जीवन में खुद सुख शांति नहीं आएगी। और जब उसके जीवन में सुख शांति नहीं है, बताए ना, आपका बायां पैर दाएँ जा रहा तो एक पैर बाएँ जा रहा तो एक दाएँ जा रहा, एक पूरब जा रहा दूसरा पश्चिम जा रहा, ऐसा व्यक्ति कहीं पहुँच पाएगा? कोई गति होगी? हमारा, हमारी इंद्रियाएँ, हमारा शरीर, हमारा मन बटा बटा है। बुद्धि, मन, इंद्रियाएँ, शरीर एक साथ हों, उनके बीच में एक ट्यूनिंग हो, एक इंटीग्रेशन हो, एक लयबद्धता हो, तो जीवन योगी का जीवन होता। और अयोगी का जीवन कैसा होता है? सब कुछ बटा बटा, टुकड़े टुकड़े, खंड खंड। मन कुछ और कह रहा, बुद्धि कुछ और कह रही, इंद्रियाएँ कहीं और जा रही, विषय शरीर कुछ और ही कर रहा, सब कुछ बटा बटा, बिखरा बिखरा, खंड खंड टूटे हुए एक दूसरे से। तो भगवान कहते योगी का है वो सारा शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाएँ आपस में एक तारतम्य है, एक संबंध है, एक हारमोनी है, एक समन्वय है, एक लय है, एक ट्यूनिंग है, इनर अलाइनमेंट है। और जो अं, जो अंदर बाहर से टूटा हुआ है, अंदर कुछ बाहर कुछ, ऐसा मिथ्या आचरण है, आडंबर है। भगवान कहते हैं अर्जुन, ऐसा व्यक्ति मिथ्याचारी है न उसे। अब वो बाहर लोगों को कितना ही छिपा ले, लोकलाज से, समाज से, दुनिया से कितना ही छिपा ले, लेकिन उसके खुद के मन में शांति नहीं होगी, संतोष नहीं होगा, तृप्ति नहीं होगी, वो फूल खिलेगा नहीं। जीवन में तृप्ति का, संतोष को फूल खिलेगा नहीं और परमात्मा का संगीत कोई गूंजेगा नहीं। ये परमात्मा का संगीत, अध्यात्म की गूंज, परमात्मा का गीत, समाधि की सुगंध है, ये तभी संभव अंदर से उठ पाएगी समाधि की सुगंध, परमात्मा का गीत, जब हम अंदर बाहर एक जैसे हों, जैसे अंदर वैसे ही बाहर, दोनों के बीच में एक ट्यूनिंग हो, एक इंटीग्रेशन हो। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं कि अर्जुन जिसने बाहर से तो छोड़ा है, अंदर से चिंतन है, वो मिथ्याचारी है, दंभी है, वो दिखावा है, उनका आडंबर है, ढोंग है। अगले श्लोक में कहते हैं कि जो इंद्रियों का संयम करके अनासक्त भाव से कर्म करने वाली प्रशंसा।
यस्तु इंद्रियाणि मनसः नियम नियम्यावर्तेऽर्जुन कर्मेन्द्रिय ही कर्म योगम असक्त स विशिष्यते। भगवान कहते किंतु हे अर्जुन, जो पुरुष मन से इंद्रियों का वश में करके, जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश में करके अनासक्त हुआ, समस्त इंद्रियों द्वारा कर्मयोग का आचरण करता वही श्रेष्ठ है। तो भगवान कह रहे कौन श्रेष्ठ है? जो इंद्रियों को बस में करके अनासक्त हुआ, इंद्रियों का, इंद्रियों द्वारा कर्म योग का आचरण करता है। तो कर्म का त्याग नहीं करता, कर्म का आचरण तो करता है। इंद्रियाँ विषयों में जाएँगी, कर्म उससे प्रकट होंगे, लेकिन वो कर्म के कैसे होंगे? कर्म अनासक्त। और इंद्रियों पर अंदर की मन की अनासक्ति, मंदर, मन में जब अनासक्ति जगेगी, ध्यान रखना, अंदर मन में जब अनासक्ति जगी तो बाहर इंद्रियों पर उसका संयम आ गया, इंद्रियों पर उसका नियंत्रण आ गया। क्यों? इंद्रियाँ अपने में कोई निर्णय नहीं लेती, इंद्रियाँ तो इंद्रियों के पीछे जो मन है, मन उन्हें निर्देश देता है। मन के निर्देश से, मन के आदेश से इंद्रियाँ चलती हैं। और अगर मन में ही अनासक्ति आ गई, मन में ही वीतरागता आ गई, मन में ही कोई कामना नहीं रही, कोई वासना ना रही, कोई इच्छा ना रही, कोई भोग इच्छा ना रही, जब मन में ही अनासक्ति वीतरागता आ गई, कोई कामना ना रही, तो भगवान कहते फिर उसकी इंद्रियाँ कहाँ जाएँगी? उसकी इंद्रियाँ तो बस में सहज हो गई। और जो अनासक्त है मन से, अंदर से, उसकी बाहर क्रियाओं की कोई, इंद्रियाओं की कोई कामना नहीं है, कोई भूख नहीं है, कोई चाह नहीं है। फिर इंद्रियाँ सहज में विषयों के साथ व्यवहार में हैं, विषयों के साथ व्यवहार में है, विषयों के साथ कर्म में है, भोग में है, फिर भी वो कर्म, वो भोग, वो विषय उसके लिए बंधनकारी नहीं होते। और ऐसा कर्मयोगी को ही भगवान कहते हैं वही सही सही माने में वह उसका आचरण श्रेष्ठ है, वो श्रेष्ठ है, वो दूसरों के लिए अनुकरणीय है, वो भागता नहीं है, वो जागा हुआ है। मूर्छा में भागोगे तो भी भाग ना पाओगे, और मूर्छा में भोगोगे तो, तो भी भोग के तृप्त ना होगे। सोए सोए आदमी भागे तो भागने से मुक्त नहीं होता, और सोए सोए आदमी मूर्छा में भोगे तो भोग से भी तृप्त। जागना है, जागो। और वही श्रेष्ठ है, वो दूसरों के लिए अनुकरणीय है, अनुसरणीय है।
जो व्यक्ति कर्म तो करता है, लेकिन कर्म कैसे करता, उसका आचरण क्या है, कर्मयोग, कर्मयोगी है, कैसे? कि उसकी फल की आकांक्षा तोड़ दी, खत्म कर दी। फल की कोई आकांक्षा नहीं है, मांग नहीं है। वो ऐसे ही कर्म कर रहा है लोक कल्याण के लिए, लोक संग्रह के लिए, सेवा के लिए। अब कर्म उसकी पूजा है, कर्म उसकी पूजा है, और जो कर्म के बदले में मिला उसे, वो परमात्मा का प्रसाद है। तो उसकी मांग नहीं थी क्या हमें मिलेगा, कोई चाह नहीं थी। सेवा समझ के, पूजा समझ के उसने कर्म किए और बदले में जो मिला वो परमात्मा का प्रसाद। और परमात्मा का प्रसाद का अर्थ ही इतना है कि श्रद्धा से, विश्वास से, समर्पण से उसको स्वीकार किया, जिसमें कोई मांग नहीं, जिसमें कोई शिकायत नहीं। जहां मांग नहीं, शिकायत नहीं, इनकार नहीं, स्वीकार का भाव हो, इनकार नहीं, स्वीकार का भाव हो, वो प्रसन्नता पूर्वक उसे स्वीकार करता है, वो प्रसाद हो जाता है। जैसे जिस व्यक्ति को, परिस्थिति को, घटना को व्यक्ति प्रसन्नता पूर्वक बिना किसी इनकार के, मांग के स्वीकार कर ले, वो प्रसाद हो जाता है। उसके चित्त में और प्रसन्नता आती है कि प्रसाद है भगवान का, क्योंकि उसके पीछे कोई मांग नहीं थी। क्रिया है, क्रिया का कोई ना कोई फल आएगा, कर्म का कोई फल आएगा। अब वो फल जैसा भी आए, कड़ुआ आए, मीठा आए, सुख रूप में आए, दुख रूप में आए, मान रूप में आए, अपमान में आए, लाभ या हानि, कुछ भी आए, जैसा भी फल है, उस फल की जब कोई मांग ही नहीं है तो जो है वो प्रसाद है, और प्रसन्नता पूर्वक उसे ले रहा है तो उसका ऐसा कर्मयोगी, क्योंकि कर्मयोगी वो है जिसने फल की आकांक्षा त्यागी। तो ऐसा कर्मयोगी कर्म करेगा, लेकिन उसी का कर्म आचरण दूसरों के लिए अनुकरणीय है, श्रेष्ठ है। उनसे वो श्रेष्ठ है जो कर्म का त्याग करके भाग रहे, या एक तो कर्म का त्याग करके भाग रहे हैं, पलायन किए हैं, और वो मिथ्याचारी जो अंदर से बाहर से कर्म का त्याग किए हैं, लेकिन मन से उनकी वासना पर जगा रहे हैं, कामना जगा रहे हैं, उनका चिंतन कर रहे हैं, उनका भोग कर रहे हैं। कभी भी आप देखो, अगर दिन में भोजन नहीं किया संकल्प पूर्वक, तो ऐसे लोगों को मन में चिंत भोग की इच्छा है, मन में चिंतन चल रहा, भोग की इच्छा है, लेकिन बाहर से जबरदस्ती रोका हुआ, तो कभी-कभी स्वप्न में लोग भोग करते हैं। फिर तो मन से ना हो, बाहर से छूटे ना छूटे, विषयों से अब मुक्त हो या ना हो, लेकिन मन से वासना हटा लो, मन से कामना हटा लो, मन से चाह हटा लो। फिर कर्म में उतरते हुए भी, कर्म करते हुए भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति कर्म करते हुए भी। अब देखो महाराज जनक का उदाहरण है कि महाराज जनक ने कहीं, इसलिए आगे जाके भगवान कृष्ण अर्जुन को महाराज जनक का उदाहरण देंगे। तो ऐसे तमाम ऋषि मुनि संत हुए हैं जो व्यवहार में रहे। नानक ने कोई घर नहीं छोड़ा, परिवार नहीं छोड़ा, पत्नी भी थी, संतान भी थी, व्यवहार भी थी, परिवार की जिम्मेदारियों के लिए खेती भी करते थे, कहीं पलायन नहीं किए जिम्मेदारियों से, जिम्मेदारियों का निर्वाह करते हुए भी, लेकिन अंदर से वो अनासक्त थे, वीतरागी थे, अंदर से वो संन्यासी थे। और सन्यास कोई बाहर का रूपांतरण नहीं है, सन्यास है इनर ट्रांसफॉर्मेशन, अंतर का रूपांतरण। अंदर से नानक संन्यासी थे, बाहर से वो भले व्यवहार में ग्रस्त थे। कबीर अंदर से संन्यासी थे, बाहर से भले वो गृहस्थी रूप में थे। कबीर कपड़ा भी बुनते थे, परिवार भी थी, पत्नी भी थे, बच्चे भी थे, लेकिन अंदर से वो अनासक्त थे, वीतरागी थे, वो संन्यासी थे। ये सन्यास अंदर से प्रकट हो, अंदर से फलित हो, एक अंतर रूपांतरण। ऐसे अनेक अनेक उदाहरण आप देखो संतों के भरे पड़े हैं कि जो अपने कर्म करते हुए, व्यवहार करते हुए भी अंदर से मुक्त हो गए, अंदर से विषयों से हट गए, अंदर से वासना खत्म हो गई। तो भगवान कहते ऐसे व्यक्ति दूसरों के लिए भी अनुकरणीय हैं, श्रेष्ठ हैं, जो कर्म कर रहे, व्यवहार कर रहे हैं, कोई दिखावा नहीं कर रहे, आडंबर नहीं कर रहे, दंभ नहीं बना रहे कि मैं त्यागी हूं, मैं वैरागी हूं। न कोई त्याग का न वैराग्य का कोई ऐसा आडंबर नहीं किया, कोई ऐसा लिबास नहीं पहना है। सामान्य गृहस्थ की तरह ही रह रहे, सामान्य व्यक्तियों की तरह ही व्यवहार कर रहे, लेकिन अंदर से वो जागे हुए, अंदर से होश में, अंदर से वासना उनकी खत्म हो गई। उनके कर्म उसी तरीके से है, मैंने कहा ना रोस्टेड सीड की तरह, भुंजे हुए चने, भुंजे हुए कोई भी बीज, अब वो अंकुरित नहीं करेंगे, बंधन नहीं बनाएंगे, जो मिला ठीक, नहीं मिला वो भी ठीक।
और वो कहते मैं नहीं कर रहा, परमात्मा हमसे करे, करा रहा। गुरबाणी में आता ना, करे कराए आप ही आप, मानुष के नहीं कच्छू हाथ। गुरबाणी में है, नानक की वाणी है कि करे कराए आप ही आप, मानुष के नहीं कच्छू हाथ। मनुष्य के हाथ में कुछ नहीं, परमात्मा ही करे कराए, वही करा रहा है। अब मैं नहीं तू, मेरा नहीं तेरा, उस विराट के प्रति, परमात्मा के प्रति ऐसा समर्पण हो जाए, मैं नहीं तू प्रभु। तो भगवान कहते ऐसा व्यक्ति श्रेष्ठ है जो बाहर से तो कर्म कर रहा है, इंद्रियाएँ विषयों के संपर्क में भी आ रही लेकिन उसने अपनी इंद्रियाओं को वश में है। क्यों? अनासक्त है, वीतरागी है, उसकी कोई वासना नहीं है अंदर, कोई कामना नहीं है, कोई भोग इच्छा नहीं है और फल की कोई मांग नहीं है। कर्म कर रहा है लेकिन फल की कोई मांग नहीं है, कर्म कर रहा है, हाथ से दूसरों की सेवा करेगा, परोपकार के काम करेगा, हाथ से करे, शरीर से करे, मन से करे, कोई भी कर्म, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय, शरीर से कुछ भी, मन से कुछ भी कर्म करेगा, लेकिन वो कर्म में रत रहेगा, लेकिन कर्म के पीछे कोई भोग की मांग, कामना नहीं है, मांग नहीं है, फल की कोई मांग नहीं, कोई वासना नहीं है, न धन की, न पद की, न प्रतिष्ठा की, न यश की, कीर्ति की, कोई मांग नहीं है। कि ये भी नहीं कि हमें धन मिले या मान मिले या कीर्ति मिले, ये यश गान हो, और ये भी नहीं है कि मुझे मरने के बाद कोई स्वर्ग मिले, ऐसी भी कोई कामना नहीं। सभी कामनाओं से मुक्त। वो कहते हैं बस परमात्मा ने ये शरीर दिया और करे कराए, अब इस शरीर के माध्यम से मैं नहीं कर रहा, वही कर, करवा रहा, वही कर रहा, वही करा रहा, करा भी वही रहा है, कर भी वही रहा है, और कर भी उस, उन्हीं के लिए रहे, उसी के लिए कर रहे। जिनके लिए कर रहा उसमें भी वही परमात्मा है, जिनके लिए कर रहे उसमें भी वही परमात्मा है, और जो करा रहा है वो भी वही परमात्मा है। तो ऐसा व्यक्ति के जीवन में ऐसा समर्पण आ जाता, भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति कर्म करेगा, कर्म का त्याग नहीं किया, लेकिन वो निष्काम कर्म, कामना मुक्त कर्म है, फल की आकांक्षा से मुक्त कर्म है, और ऐसा व्यक्ति श्रेष्ठ है। अगर सोचो सभी लोग कर्म छोड़ छोड़ के भागने लगे तो ये समाज व्यवस्था चलेगी कैसे? अगले अगले श्लोक में भगवान वही बात कह रहे हैं, नियतम कुरु कर्म त्वम, नियतम कुरु कर्म त्वम, कर्म ज्यायो हि कर्मणा, शरीर यात्रापि चते न प्रसिद्ध एत कर्मणः। भगवान कह रहे इसलिए तू शास्त्र विहित कर कर्तव्य कर्म कर, क्योंकि कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है, तथा कर्म ना करने से तेरा शरीर निर्वाह भी तो सिद्ध नहीं होगा।
भगवान कहते हैं, कर्म ना करने से कर्म करना श्रेष्ठ है। और कैसे कर्म करे? शास्त्र विहित कर्तव्य कर्म कर। कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है। और कर्म ना करने से तेरा शरीर निर्वाह भी तो सिद्ध नहीं होगा। तो भगवान कहते हैं, कर्म कर लेकिन शास्त्र विहित कर्म कर। शास्त्र विहित का अर्थ है, जो शास्त्र में दो तरह के कर्म हैं, विधि और निषेध। एक को कहा ये करना है और ये नहीं करना है। विधि के वो कर्म जो विधि में है वो करना है और निषेध के नहीं करना है। ये करना है, ये नहीं करना है। अब करना क्या है? किसी की सेवा करना है, सताना नहीं है। परोपकार का काम करना है, लेकिन किसी को उत्पीड़न नहीं देना है। परहित करना है, पर पीड़ा नहीं करना है। जो नहीं करना है, वो निषेध कर्मों में है, नहीं करना। तो सेवा का काम करें, परोपकार का, अब कर्म में देखो, कर्म में तो रथ, चोर डाकुओं को भी देखो। जो चोर डाकू हैं, वो भी रात रात भर जागे रहते हैं, सोते नहीं, भागते हैं, दौड़ते हैं, कितना कुछ श्रम करते हैं, लेकिन वो कर्म कैसे करते हैं? निषेध के कर्म करते हैं। समाज के विकास के नहीं, समाज के विनाश के काम करते हैं। सेवा के नहीं, सताने के काम करते हैं, उत्पीड़न के कर्म करते हैं। अब कर्म में देखो तो हिटलर मुसोलिनी ने कोई कम कर्म नहीं किए थे, स्टालिन ने कोई कम कर्म नहीं किए थे, लेकिन उसके कर्म क्या थे? ये अठारह अठारह घंटे काम करते थे, सोते नहीं थे, छह छह कहीं आठ घंटे छह घंटे सोते थे, चौदह घंटे सोलह घंटे अठारह घंटे काम करते थे, लेकिन उनके कर्म क्या थे? विनाश के कर्म, विध्वंस के कर्म, मिटाने के। करोड़ों करोड़ों लोगों की हत्याएँ करवा दी, इतने बड़े नरसंहार हुए। अब कर्म तो उन्होंने भी किए, लेकिन कौन से कर्म किए जो शास्त्र के द्वारा विहित कर्म नहीं थे, शास्त्र द्वारा निहित निषेध कर्म थे, निषिद्ध कर्म थे। कर्म वो करो जो समाज के हित में हो, लोगों के हित में हो, प्राणी मात्र के हित में हो। और कहीं कहीं ऐसी संकीर्णता लोगों में आ जाती है, संकीर्णता, मेरा धर्म, मेरी जाति, मेरा संप्रदाय, मेरा देश, संकीर्णता नहीं। कोशिश करो क्या हमारे यहाँ तो हमारी भारत की सनातन धर्म की उद्घोषणा क्या थी?
अहम निजा परोवेति गणना लघु चेतसाम, अहम निजा परोवेति गणना लघु चेतसाम, उदार चरित्रा नाम वसुधैव कुटुंबकम। हमारे यहाँ की जो उद्घोषणा संती, संतों की उद्घोषणा थी कि हमारा सारा विश्व हमारा परिवार, सारा विश्व। अद्वेष्टा सर्वभूता नाम मैत्री करुण भगवान कहते अद्वेष्टा सर्वभूता नाम प्राणी मात्र के प्रति करुणा हो, मैत्री का भाव हो। अब जिसको जो धर्म सिखा रहा प्राणी मात्र के प्रति करुणा, प्राणी मात्र के प्रति मैत्री का भाव, प्रेम का भाव, भला वो धर्म कहीं शोषण की बात करेगा, सताने की बात करेगा। लेकिन तमाम धर्मों को आप देखो, वो धर्म यही मानते हैं कि अगर ये इस हमारे धर्म को नहीं मानता तो इसे जीने का भी अधिकार नहीं है। ऐसे तमाम अंधविश्वासी, ऐसे तमाम मूढ़ बुद्धि हैं जो धर्म का चोगा पहन के और हिंसा में है, हत्याएँ कर रहे हैं, धर्म के नाम से हत्याएँ कर रहे हैं और कहते हैं जो हमारा धर्म को नहीं मानता उसे जीने का भी हक हक नहीं है, वो जीने का भी अधिकार नहीं है उसका, जो हमारे धर्म को नहीं मानता। इसलिए सारी दुनिया हमारे धर्म को माने, अन्यथा मिटने के लिए तैयार हो जाए। अब इन्हें क्या कहोगे? अब वो भी अपने धर्म ग्रंथों को हवाला दे रहे, वो भी कह रहे हमारा धर्म ग्रंथ ये कह रहा कि इंसान को मारो और मार नहीं, अगर परिवर्तित करो, धर्मांतरण कराओ और धर्मांतरण नहीं करता स्वेच्छा से तो उसका जीने का हक छीन लो। ऐसे धर्म धर्म कहे जाएँगे, ऐसे धर्म ग्रंथ धर्म ग्रंथ कहे जाएँगे जो इंसान को नष्ट करने की, सताने की, इंसान को ही खत्म करने की, गुलाम बनाने की बात कहें। ऐसे धर्मशास्त्र धर्मशास्त्र नहीं है, वो किसी शैतान के शास्त्र हो सकते, परमात्मा का शास्त्र नहीं होगा, वो किसी शैतान का शास्त्र होगा। परमात्मा का शास्त्र तो ये कहेगा अद्वेष्टा सर्वभूता नाम, प्राणी मात्र के प्रति द्वेष ना हो, मैत्री का भाव हो, करुणा का भाव हो। अद्वेष्टा सर्वभूता नाम मैत्री करुणा विचार, सभी के प्रति मैत्री और करुणा का भाव हो। तो भगवान कहते ऐसा व्यक्ति कर्म कर रहा है, अर्जुन कह, भगवान कह रहे तो अपनी कर्म तो करो, लेकिन उन कर्मों को किस, किस लिए करो? एक तो शरीर यात्रा के लिए शास्त्र विहित कर्म करो, वो कर्म जो शास्त्र के अनुसार है, और शास्त्र वो हम वो शास्त्र नहीं जो इंसान को बांटे, शास्त्र वो जो मानव मात्र की बात कहे, प्राणी मात्र के हित की बात कहे। अगर शास्त्र, कोई शास्त्र ऐसा है जो बांट रहा है, इंसान इंसान को बांट रहा है, संप्रदायों के नाम से, जातियों के नाम से, जन्म के नाम से बांट रहा है, वो शास्त्र स्वीकार नहीं होगा। शास्त्र वही स्वीकार कहे कर है जो वसुधैव कुटुंबकम की बात करे। शास्त्र वही स्वीकार होंगे जो प्राणी मात्र के हित की बात कहे।
जो नफरत की बात कहे, द्वेष की बात कहे, हिंसा की बात कहे, सताने की बात कहे, मारकाट की बात कहे, ये इस संप्रदाय, उस संप्रदाय के धर्मांतरण की बात कहे, ऐसा सब, ऐसा धर्म स्वीकार नहीं, वो शास्त्र स्वीकार नहीं। वो शास्त्र परमात्मा के नहीं हो सकते हैं, वो किसी शैतान के ही हो सकते हैं। जो जो नफरत फैलाए, हिंसा फैलाए। इसलिए भगवान कहते हैं, अर्जुन तुझे कर्म करना है, जैसे कौन से शास्त्र विहित कर्म कर, और कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना ज़्यादा अच्छा है, श्रेष्ठ है। कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है। और फिर भगवान अगली बात कहते कि अर्जुन कर्म ना करने से तेरा शरीर का निर्वाह भी कैसे होगा? शरीर का निर्वाह भी कैसे होगा? शरीर है तो भोजन चाहिए, शरीर है तो इसे वस्त्र भी चाहिए, शरीर है तो रहने के लिए कोई जगह भी चाहिए। अब ये कौन करेगा? अगर सभी इस तरीके से कर्म का त्याग कर दें तो हमारी भोजन की व्यवस्था कौन करेगा? हमारे वस्त्रों की व्यवस्था कौन करेगा? और मैंने कहा, समाज ये सबके सहयोग से चल रहा है। हम किसी को कुछ दे रहे हैं तो कोई बदले में कुछ हमें कोई दे रहा। कोई खेत में काम किया तो कोई किसी कारखाने में काम किया तो कोई किसी खदानों में काम किया तो कोई किसी ऑफ़िस में काम किया, कोई सेना में काम किया, रक्षा का काम किया अलग अलग तरह से जिसकी जैसी योग्यता थी, अपनी अपनी योग्यता अनुसार लोगों ने अल, अपने अपने ढंग से समाज को अपना योगदान दिया और सबके योगदान से समाज का एक सामूहिक विकास हुआ। सबका हित, सबका विकास। और अगर सब इस तरीके से काम का त्याग करने लगे तो सोचो, उस त्यागी को, उस बैरागी से पूछो, रोटी तो उसे भी खाना है। अब कोई तुम्हारे लिए रोटी के लिए श्रम कोई और करे, तुम क्या करोगे? सिर्फ़ आलसी बन के निठल्ले होके बैठोगे। शरीर की भी जरूरतें हैं और जो शरीर की जरूरतें हैं, मूलभूत आवश्यकताएँ शरीर की हैं, उनके लिए कर्म तो करना होगा। आज कर्म का पलायन करके लोगों से भोजन का पलायन नहीं करते, भोजन से को नहीं छोड़ते, लेकिन कर्म को छोड़ के बैठ जाएँगे। अच्छे कपड़े भी चाहिए अच्छा भोजन भी चाहिए, अच्छे सुख सुविधा विलासता के साधन भी चाहिए, लेकिन करना कुछ नहीं चाहेंगे, क्योंकि हम तो त्यागी हैं, महात्यागी हैं, बैरागी हैं। अरे बैरागी हो, त्यागी हो, महात्यागी हो, कोई भी हो, लेकिन तुम समाज को अपना कोई ना कोई योगदान दो। जो तुम्हारी योग्यता है, जैसी तुम्हारी योग्यता है, वैसी अपनी योग्यता अनुसार समाज को कुछ दो। क्योंकि भगवान कहते हैं, अर्जुन, तेरे शरीर का निर्वाह भी नहीं होगा, शरीर के निर्वाह के लिए भी कुछ कुछ तो करना होगा।
इसलिए भगवान कहते हैं, अर्जुन कर्म का त्याग नहीं करना है। कर्म तो करना है, और वो कर्म करना है तो जो शास्त्र विहित है, शास्त्र द्वारा जिनको अनुमोदन है। और मैं तो कहते शास्त्र एक मान मान लो, तुम्हारा शास्त्र तुम्हारा खुद का अंतःकरण है। इस समाज के अनुसार समय समय पर शास्त्र बदलते हैं। तुम्हारा शास्त्र तुम्हारा स्वयं का अंतःकरण है, और अपने अंतःकरण से पूछो, क्या किसी की हत्या करना धर्म हो सकता है? क्या किसी की हत्या करना, हिंसा करना, सताना धर्म हो सकता है? अब ऐसे शास्त्र मिलेंगे, कोई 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 शास्त्र हिंसा की बात भी करते हैं, बलि की, कि बलि चढ़ाओ। कोई शास्त्र ये कहते हैं कि इस, ये मांसाहार करो, वो मांसाहार करो। तो जो हिंसा की बात करे, सताने की बात करे, क्रूर, क्रूरता की बात करे, कठोरता की बात करे, वो शास्त्र नहीं हो सकते। अपने अंतःकरण से पूछ लो, थोड़ा अंतर्मुखी होकर अपने अंतर, तुम्हारा अंतःकरण शुद्ध है, साफ है, निर्मल है, तो तुम खुद तुम्हारा अंतर कहेगा कि नहीं, ये गलत है, ये अपराध है, ये अन्याय है, ये हिंसा नहीं होनी चाहिए, ये अपराध नहीं होना चाहिए। आज शास्त्रों के नाम से तो बड़े धोखे हो रहे कि न मालूम ये शास्त्र क्या क्या लिख गए, कौन कब लिख गया। आज वो शास्त्र भी ऐसे तमाम शास्त्र हैं जो समय के अनुसार अपनी उपयोगिता खो बैठे, अपनी जरूरत खो बैठे हैं। किसी परिस्थिति विशेष में लिखे गए होंगी वो बातें, लेकिन आज परिस्थितियाँ भिन्न हैं। सारा विश्व एक परिवार के तौर पर है और सभी तरह के समुदाय हैं, सभी तरह के लोगों की विचारधाराएँ हैं। कोई किसी विचारधारा का, कोई किसी विचारधारा का, किसी की कोई मान्यताएँ, किसी की कुछ मान्यताएँ अलग हैं। लेकिन किसी की कोई भी मान्यता हो, कोई भी विचारधारा हो, लेकिन जीना का हक सबका है। इस पृथ्वी पर सभी का जीने का हक है। परमात्मा ने ये सारी सारी सृष्टि में वैधव्यता है, डाइवर्सिटी है, वैधव्यता है। अनेक अनेक तरह के फूल हैं, अनेक अनेक तरह के फल हैं, अनेक अनेक तरह के वृक्ष हैं, अनेक अनेक तरह के भोजन हैं, अनेक अनेक तरह के रूप हैं, अनेक अनेक तरह के मनुष्य हैं, अनेक तरह के लोगों के चिंतन है, विचार है, सबका स्वागत है। ये सृष्टि अगर परमात्मा ऐसा एक ही को मानता होता कि एक धर्म को, एक संप्रदाय को, एक किसी जाति को, तो शायद परमात्मा ये वैधव्यता ना देता। एक ही तरह का भोजन होता, एक ही तरह का कोई सब्जी होती, एक ही तरह का फूल होते। अब फूल अनेक रंगों के सुंदर लग रहे। तो सृष्टि जो, सृष्टि की वैधव्यता जो है वो सबके लिए सुंदर है। ऐसे ही परमात्मा इंसान इंसान में जो भेद है उपनिषदों का एक मंत्र आता है, सहस्र सीध सा पुरुषा सहस्रा सहस्पात कि जो विराट परमात्मा है, विश्वरूप परमात्मा है, उस विराट परमात्मा के हज़ारों हाथ हैं, हज़ारों सिर हैं, हज़ारों आँखें हैं, हज़ारों हाथ पैर हैं। हज़ार तरह की दृष्टि होगी, हज़ार तरह के क्रियाकलाप होंगे, व्यवहार होगा, चिंतन होगा, लेकिन हज़ार दिल नहीं है, दिल एक है। मन मन भेद हो, मत भेद हो, लेकिन हृदय भेद ना हो। एक ही परिवार में चार भाई हैं, चारों के चार तरह की विचारधारा हो सकती है। मन प्यार से रहते हैं, मतभेद हो सकता है, विचार भिन्नता हो सकती है। लेकिन विचार भिन्नता होने से तुम किसी को कहो अब इसे जीने का हक नहीं है, ये गलत बात है। अगर ऐसा कोई शास्त्र कहता, ऐसी कोई परंपरा कहती है, ऐसा कोई धर्म कहता है, ऐसा कोई, वो गलत है। वो धर्म धर्म नहीं है, वो शास्त्र शास्त्र नहीं है, वो परंपराएँ अनुकरणीय नहीं है। तो भगवान कहते हैं जो शास्त्र विहित कर्म है वो करना चाहिए, जो समाज के लिए, सबके लिए श्रेयकर है, जिसमें सबका हित निहित है। और भगवान कहते हैं अर्जुन, फिर शरीर निर्वाह के लिए तो वो कुछ करना होगा। अगर सभी लोग पलायन करेंगे, किसान पलायन करे तो खेती कौन करेगा? ये बेचारे मजदूर भी सब पलायन करके बाबा जी बन जाए तो इस ये तमाम सेवा के काम हो रहे हैं, निर्माण के काम हो रहे हैं, फैक्ट्रियों में तरह तरह के, ये कौन करेगा? इसलिए सबकी जरूरत है, सबका सहयोग हो, जो अपनी अपनी योग्यता अनुसार सब अपना सहयोग दें, तभी समाज का विकास है। कर्म का त्याग नहीं करना है, क्योंकि शरीर के निर्वाह के लिए भी हमें कर्म जरूरी है। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं, लेकिन कर्म करो तो कर्म कैसे करो, भगवान कह रहे यज्ञार्थ कर्म कर, यज्ञार्थ कर्मणोन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचरः। भगवान कहते हे अर्जुन, यज्ञ के निमित्त किए जाने वाले कर्म, कर्मों से अत, कर्मों से अतिरिक्त दूसरे काम में लगा हुआ यह मनुष्य समुदाय कर्मों से बंधता है। इसलिए अर्जुन, तुम आसक्ति रहित होकर उस यज्ञ के निमित्त ही भली भांति कर्तव्य कर। तदर्थम कर्म कौन्तेय। तो भगवान कहते कर्म करो कैसे, यज्ञ अर्थात कर्मणोन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचर। भगवान कहते कर्म तो करो कैसे, यज्ञ की भावना से, यज्ञ अर्थात कर्मणोन्यत्र, यज्ञ की भावना से कर्म करो। जो लोक लोक कल्याण के लिए कर्म किए जाते हैं, जो परोपकार के लिए कर्म कर किए जाते हैं, भगवान कहते हैं वो यज्ञ है। कोई भी ये कर्म जो सबकी सामूहिक ज़िम्मेदारी है, सामूहिक सहयोग है, सामूहिक सबका योगदान है तो जो सबके सहयोग से जो काम हो रहे हैं और सबके हित में जो काम हो रहे हैं, सबका सहयोग, सबका विकास, सबके हित में जो काम हो रहे हैं, उन्हीं को भगवान कहते हैं वो यज्ञ वो यज्ञ जिसमें सबका सहयोग है और सबका हित है। यज्ञ का अर्थ कोई आहुति देना नहीं है कि आग में आहुति दो। यज्ञ के निमित्त ऐसे कर्म योग, ऐसा कर्म जो सबका सहयोग से हो रहे। कोई ऐसे सामाजिक कार्यक्रम होते हैं और वो सामाजिक कार्यक्रम सबके सहयोग से होते हैं और सबका हित निहित होता उसमें, सबका हित निहित होता है। कोई सामाजिक कार्यक्रम हो, कोई धार्मिक कार्यक्रम हो, कोई सेवा का कार्यक्रम हो, कोई आँख का ऑपरेशन हो, कोई कोई भी हो। आज बहुत से लोग ऐसे जगह जगह कैंप लगाते हैं आई ऑपरेशन के। कोई लोग ऐसे कैंप लगाते हैं कि जिनके अंग कट गए हैं, अंग भंग हो गए, किसी का हाथ, किसी का पैर, तो उसमें वो आर्टिफिशियल लिम्स लगाते हैं। अब कोई भी ऐसा सेवा का काम हो, वो यज्ञ है, वो यज्ञ है। वो आई ऑपरेशन कैंप भी एक यज्ञ है। कोई भी इस तरीके के आर्टिफिशियल लिम्स जो लगाते हैं, शरीर के अंग लगाते हैं, वो भी एक यज्ञ है। कोई किसी को भोजन करा रहा है, भूखे को भोजन करा रहा है, यज्ञ है। अन्नदान कर रहा है, वो भी यज्ञ है। तो जिसके पास जो योग्यता है, जिसकी जो सामर्थ्य है, कोई सत्संग कर रहा है, वो भी यज्ञ है। जिसकी लेकिन कोई फल की आकांक्षा नहीं है, कोई फल की मांग नहीं है। सत्संग इसलिए कर रहे हैं, लोगों की मूर्छा टूट है, कुछ समझ बढ़े, जीवन में कोई परिवर्तन आए। क्योंकि बाहर की सुविधाएँ ही सुख नहीं देंगे, अंदर का रूपांतरण भी चाहिए। बाहर की सुविधा तो बहुत हो जाती है, लेकिन बहुत बार अंदर से रूपांतरण नहीं है। तमाम धनवानों को देखो, उनके पास सुविधा बहुत है, साधन बहुत है, लेकिन अंदर से दुखी भी बहुत है, अशांत भी बहुत है, तनावग्रस्त भी बहुत है कि कोई आसक्ति, कोई अहंकार, कोई ममता उन्हें पकड़े हुए दुखी कर रही है। तो अंदर के जो रोग मिटेंगे वो किसी सत्संग से मिटेंगे, समय से मिटेंगे कि अंदर वो समझ आए, वो सत्संग में हो कोई। तो सत का, सत्संग का अर्थ है सत का संग।
जीवन में जगाना, होश देना कि देखो जहाँ जा रहे हो ये तुम्हें मंजिल तक नहीं पहुंचाएगा, ये मार्ग तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक नहीं पहुंचाएगा। तुम अपने मार्ग, गलत मार्ग पर जा रहे हो, गलत दिशा में जा रहे हो। अब जो गलत मार्ग में जा रहा है, गलत दिशा में जा रहा है, ये बताना ये सेवा का काम है, ये यज्ञ है, ये भी यज्ञ है। क्योंकि अन्यथा जीवन आदमी पूरा जीवन खराब कर देता, पूरा जीवन लगा देता और जंत जब अंत में हिसाब लगाता तो देखा पहुँचे तो कहीं नहीं। वही कोलों की बैल की तरह घूमते रहे, घूमते रहे, घूमते रहे, पहुँचे कहीं नहीं। क्यों? आँख पर पट्टी बंधी थी और गले में रस्सी बंधी थी। आँख की पट्टी ने देखने नहीं दिया। आसक्ति की, मोह की पट्टी बंधी आँख पर, आसक्ति की, मोह की, मेरे तेरे की पट्टी आँख पर बंधी और वही कामनाओं की रस्सियाँ बंधी हुई थी। कामनाओं की, वासनाओं की, अहंकार की, ममता की रस्सियाँ बंधी हुई थी। तो रस्सियों से मुक्त हो ना पाए, आँख खोल के देख ना पाए, तो एक चक्कर में घूमते रहे, घूमते रहे और जब देखा यात्रा अंतिम पड़ाव पर आई, अंतिम घड़ी में आई, बुढ़ापा आया, मौत सामने आई, तो देखा पहुँचे तो कहीं नहीं। जहाँ से शुरू थे किया था वहीं पे खड़े। वही अशांति, वही दुख, वही पीड़ा, वही तनाव, वही असंतोष, सारा का सारा वही है। अतृप्ति वैसी है, असंतोष वैसे ही है, दुख वैसे ही है, तनाव वैसे ही है, अहंकार वैसे ही है। पाया क्या, मिला क्या? चले तो इतना, लेकिन परमात्मा तक नहीं पहुँचे, संतोष नहीं मिला, शांति नहीं मिला, सुख ना मिला, आनंद ना मिला, तृप्ति ना मिली, पाया क्या? अब ये जो सत असत बचा बता रहे हैं, सही रास्ता बता रहे हैं, गलत रास्ते का बता रहे कि ये गलत है, इससे नहीं पहुंचोगे, यही सही मार्ग है जो हमारे शास्त्रों ने, हमारे संतों ने, हमारे गुरुओं ने, हमारे श्रेष्ठ जनों ने, ऋषियों ने हमें बताया, वही हम आपको दिशा दे रहे। अब ये दिशा बोध देना, लक्ष्य की का बोध देना, सत का विवेचन करना, सत का संग देना, यही तो सत्संग है। अब ये भी यज्ञ है, लेकिन कोई मांग नहीं, कोई चाह नहीं, कोई अपेक्षा नहीं। ये नहीं कि लोग हमारी बड़ाई करेंगे या अखबारों में नाम छपेगा या कोई दौलत मिलेगी, पैसा मिलेगा, कोई कोई मांग नहीं, कोई चाह नहीं। यज्ञ की भावना, यज्ञ की भावना से करो। भगवान कहते कोई भी कर्म जिसकी जैसी जो योग्यता है। अब कबीर कपड़ा बुनते, यज्ञ हो, कबीर का कपड़ा बुनना भी यज्ञ था। नानक खेती करते, नानक का खेती करना भी यज्ञ था परोपकार के लिए। रविदास जूता बनाते थे, जूता बनाना भी उनका यज्ञ था परोपकार के लिए।
गोरा कुम्हार घड़े बनाता था मिट्टी के बर्तन, वो भी उसका यज्ञ था। सेना नाई किसी के बाल काटता था, वो भी यज्ञ था। और तुलाधार वैश्य वो तुला भी दुकान भी चलाता था, वो भी यज्ञ था, वो भी यज्ञ था। कोई एक दुकानदार, एक साधु उस दुकानदार के पास आता, एक साधु उस दुकानदार के पास आया और दुकानदार से कहा कि मुझे अपनी दुकान पर नौकरी पर रख लो। साधु ने दुकानदार से कहा, मुझे भी अपनी दुकान पर नौकरी पर रख लो। दुकानदार ने कहा, मैं दुकानदार और हजार तरह की चौक, चोरी, चालाकी, ठगई, झूठ यहाँ होता है दुकान पर, तुम साधु बिगड़ नहीं जाओगे? तुम्हारी साधुता को दाग नहीं लग जाएगा? साधु ने कहा, नहीं, मेरी साधुता को दाग लगता तो मैं आता ही नहीं, क्योंकि मैं तीन महीने तुम्हारे पास काम करना चाहता हूँ और तीन महीने बाद मैं यात्रा पर जाऊँगा, तीन महीने बाद मैं यात्रा पर जाऊँगा, इसलिए तीन महीने कुछ पैसे कमाएँगे फिर यात्रा पर निकल जाएँगे। और अब मुझे मालूम है कि अब दाग नहीं लगेगा, इसलिए नौकरी करने आया। उस दुकानदार ने उस साधु को रख लिया, उस दुकानदार ने साधु को दुकान पर रख लिया, लेकिन साधु के व्यवहार से, साधु के व्यवहार से दुकानदार बहुत प्रभावित होता। उसका व्यवहार, उसकी बोली, भाषा, वाणी, आचरण बड़ा प्रशंसनीय, बहुत आनंद देने वाला, बहुत मृदुल। ये दुकानदार बहुत प्रभावित होता और इस दुकानदार ने कहा, देखो साधु से कि तीन महीने बाद जब तुम यात्रा पर चलोगे तो मुझे भी साथ ले चलना। उसने कहा, ले चलेंगे। तो दुकानदार ने पूछा, क्या उस यात्रा पर जाने के लिए कोई तैयारी करने पड़ेगी? उस यात्रा पर जाने के लिए कोई तैयारी करने पड़े, पड़ेगी? उसने कहा, हाँ बिल्कुल तैयारी करने पड़ेगी। तो क्या आप मेरी तैयारी करवा देने? का बिल्कुल करवा देंगे। अब दुकानदार राजी होता है कि मेरी तैयारी करा देना या, यात्रा पर जाने के लिए, तीर्थ में जाने के लिए। साधु ने कहा तुम्हारी तैयारी करवा देंगे। अगले ही दिन से जब दुकानदार कहीं झूठ बोलता तो साधु उसको याद दिला देता, मेरे राम यात्रा पर चलना है, मेरे राम यात्रा पर चल। जब यात्रा पर चलना तो झूठ क्यों बोल रहे?
ये दुकानदार किसी को कम तौलता तो साधु उसे याद दिला देता, मेरे राम, यात्रा पर चलना है। और यात्रा पर चलना है तो कम क्यों तौल रहे? ये दुकानदार जब किसी को कम ज़्यादा पैसा बताता, ठगई करता, ज़्यादा पैसा बताता तो साधु उसको याद दिलाता, मेरे राम, यात्रा पर चलना है। ये तीन महीने इस साधु ने इस दुकानदार को झूठ नहीं बोलने दिया, कम नहीं तौलने दिया, ज़्यादा पैसा नहीं कमा, पैसा नहीं बताने दिया, उचित मुनाफा ही लेने दिया। तीन महीने साधु इस दुकानदार से को, कोई बुराई नहीं कर पाया। इस तीन महीने दुकानदार कोई बुराई ना कर पाया, साधु जगा के रखा कि मेरे राम यात्रा पर चलना। तीन महीने पूरे होते हैं, साधु यात्रा पर जाता, दुकानदार भी साथ जाने को तैयार होता तो साधु ने कहा, अब तुम्हें यात्रा पर जाने की ज़रूरत नहीं है। अब तुम्हें तीर्थ पर जाने की यात्रा के लिए जाना ज़रूरी नहीं रहा। अब ये तुम्हारी दुकान ही तीर्थ हो गई। अब ये तुम्हारी दुकान ही तुम्हारे लिए तीर्थ हो गई। तीर्थ शब्द का अर्थ है जो पवित्र करे, जो पवित्र करे वो तीर्थ। अब ये दुकानदार, दुकान ही तुम्हारे लिए यज्ञ है, ये तीर्थ है, ये तुम्हें पवित्र करेगी, क्योंकि तुम अब जाग गए हो, अब तुम बुराई नहीं कर पाओगे। तो भगवान कहते कर्म कुछ भी करो, जिसकी जैसी योग्यता है। हमारे महापुरुषों ने कर्म का त्याग नहीं किया, अपने अपने स्वभाव अनुसार, अपने अपने स्वधर्म अनुसार उन्होंने कर्म किए, लेकिन वो कर्म उन्होंने यज्ञ की भावना से किए, परोपकार के लिए किए, लोक कल्याण के लिए किए, सबके हित के लिए किए। कोई फल की मांग नहीं थी, कोई फल की आकांक्षा नहीं थी, कोई फल की चाह चाह नहीं थी। फल की आकांक्षा से मुक्त होकर लोक कल्याण के लिए, परहित के लिए, परोपकार के लिए उन्होंने कर्म किए। और भगवान कहते ऐसे व्यक्ति कर्म करते हुए भी, कर्म करते हुए यज्ञ की भावना से कर्म किए। उन लोगों ने यज्ञ की भावना से, मैंने कहा नानक का खेती करना यज्ञ है और कबीर का कपड़ा बुनना भी यज्ञ है। तो कर्म करो लेकिन यज्ञ की परोपकार की भावना से, फल की आकांक्षा से मुक्त होके। और भगवान कहते हैं तदर्थम, उसकी के अर्थ में कर्म करो। तो कर्म करते हुए व्यक्ति करता हो जाता, उसका कर्म योग हो जाता। कर्म तो समाज के लिए किया, कर्म तो उसने समाज के लिए किया, लेकिन वो योग से परमात्मा के साथ जुड़ गया। कर्म योग, कर्म समाज के लिए, योग परमात्मा से जोड़ दिया उसे, परमात्मा से उसको जोड़ दिया। और जब परमात्मा से जोड़ा तो परमात्मा की सुगंधी आ गई, करुणा आ गई, प्रेम आ गई, संतोष आ गया, तृप्ति आ गई। क्योंकि जो परमात्मा ने उसे अपने साथ जब जोड़ा तो परमात्मा की सुगंधी भी आ गई, परमात्मा की करुणा भी आ गई, और परमात्मा ने उसे तृप्ति भी दे दी, आनंद भी दे दिया।
तो भगवान कहते कर्म करो लेकिन यज्ञ की भावना से और परमात्मा के प्रति समर्पित होके। तो आज हम यहीं विराम देते हैं। मेरा सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, सभी को प्रणाम। हरिओम।